कन्या राशि के दोस्तों, स्वागत और अभिनंदन है आपका हमारे YouTube चैनल में। मैं हूं आचार्य एस के तिवारी। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे आपका व्यक्तित्व कैसा होता है, आपके लिए कौन सा रंग भाग्यशाली होता है, कौन सा रत्न भाग्यशाली होता है, आपके इष्ट देव कौन है, कौन सा वर्ष आपके लिए भाग्य भाग्योदय कारक साबित होता है, कौन सा दिन आपके लिए भाग्यशाली होगा। यह सारी बातें आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को अभी से लाइक करें और चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम आपके लिए ऐसे ही जानकारी इसी चैनल पर लेकर आते रहेंगे। दोस्तों, सभी बारह राशियां अपने आप में बहुत ही खास होती हैं। ज्योतिष की अगर बात करें तो सभी राशियों का स्वभाव अलग होता है और सभी एक दूसरे की तुलना में अपनी एक अलग पहचान रखती हैं। यह विशेषताएं उनके ग्रह के स्वामी, लग्न में मौजूद ग्रह, उस पर पड़ने वाली दृष्टि, नक्षत्र और ग्रहों के बल पर निर्भर करता है। यही वजह है कि एक ही राशि के लाखों लोगों के स्वभाव में कुछ न कुछ अंतर अवश्य पाया जाता है। राशियों की सीरीज में आज हम आपको कन्या राशि के गुण एवं दोषों के बारे में बताएंगे। राशि चक्र की छठवीं राशि कन्या के स्वामी बुध हैं और इस राशि का प्रतिनिधित्व कन्या करती है, इसलिए इस राशियों को सभी राशियों में बुद्धिमान और सुंदर माना जाता है। साथ ही इस राशि में जन्म लेने वालों पर बुध ग्रह का सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है। इस राशि के जातकों की सबसे अच्छी खूबी यह होती है कि यह हर काम को अच्छी तरह से करते हैं और काफ़ी हद तक परंपरावादी सोच के होते हैं। ये लोग बातें बनाने में काफ़ी कुशल होते हैं और विनोदप्रिय भी होते हैं। अपने आसपास के लोगों को खुश रखना इनकी आदत होती है। दोस्तों, कन्या राशि में जन्म लेने वाले अपने मन में काफ़ी बातों को दबा कर रखते हैं, काफ़ी रहस्यमयी प्रवृत्ति के होते हैं। अगर यह किसी काम को ठान ले तो उसे पूरा करके ही दम लेते हैं, लेकिन इसके लिए इनको काम के बारे में याद दिलाते रहना चाहिए। इस राशि के व्यक्ति काफ़ी व्यवस्थित और सेहत के प्रति विशेष ध्यान रखते हैं। अनुशासन में काम करना इनको बहुत पसंद है और इसी खूबी के चलते काफ़ी सफलता पाते हैं। अपनी दिनचर्या को लेकर काफ़ी व्यस्त रहते हैं, लेकिन अपने कार्य क्षेत्र को छोड़कर अपनी सामाजिक ज़िंदगी में काफ़ी आलस भी करते हैं। लोगों से मिलना जुलना काफ़ी पसंद है, लेकिन वहां तक पहुंचने के लिए इनको अपने आलस से बाहर निकलना होता है। स्वभाव से काफ़ी विनम्र और मृदुभाषी होते हैं। यह ऐसे लोगों के को दोस्त मानते हैं जो सामाजिक दायरे में इनको फिट रख रख सकें। इनके अंदर सोचने की गजब की क्षमता होती है, हाजिर जवाब के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। इस राशि में जन्मे लोग जब किसी मुसीबत का सामना करते हैं तो काफ़ी संयमित रहते हैं और उसके उपाय के लिए काम करते रहते हैं। इनके अंदर बड़ी से बड़ी समस्या को हल करने की क्षमता होती है। ये काफ़ी बुद्धिमान होते हैं और कहाँ सही है और कहाँ गलत यह अच्छे से जानते हैं। ये अपने आसपास की जानकारी काफ़ी रखते हैं और सोच समझकर ही दोस्त चुनते हैं। इस राशि के व्यक्ति किसी भी चीज़ को लेकर काफ़ी आलोचक और विश्लेषक होते हैं। हालांकि कभी-कभार इनकी आलोचना रचनात्मकता नहीं बल्कि केवल नाटकी भी होती है। इनके लिए अच्छा होना काफ़ी नहीं होता, यह हर चीज़ को बेहतर करना पसंद करते हैं।
यह हर चीज़ को बेहतर करना पसंद करते हैं। यह हमेशा अच्छा व्यवहार करना पसंद करते हैं और सामने वाले से भी यही उम्मीद रखते हैं। इनको धोखेबाजी से काफ़ी नफरत होती है। कभी-कभी ये अपनी मनमानी से काम करना पसंद करते हैं। इनको बीच काम में आकर कोई टोक दे ये बिल्कुल पसंद नहीं, क्योंकि यह अपने काम को बेहतरी से और अच्छी तरह से करना जानते हैं। यह समय और वक्त के हिसाब से अच्छी तरह से ढाल लेते हैं और इसी कला के कारण अपनी मन की बातों को अच्छी तरह से छुपा भी ले जाते हैं। दोस्तों, कन्या राशि में जन्मे लोगों की नोक-झोंक अक्सर दोस्तों और रिश्तेदारों के बीच होती रहती है। ये जल्दी किसी बात को बुरा नहीं मानते, लेकिन अगर कोई पर्सनल हो जाता है तो इनका काफ़ी क्रोध भी आ जाता है। ये चाहते हैं कि इनको हमेशा इनके काम से जाना जाए। अच्छा खाना इनकी कमजोरी होती है, इस वजह से उदर कष्ट होता रहता है। बेहतरी के लिए इनको बाहर के खान पान और तैली खाने से दूर रहना चाहिए। इन लोगों का जीवन बेहतर और बाहर से अलग होता है। अगर इनको कष्ट हो रहा होगा तो यह बाहर से कभी किसी को पता नहीं लगने देते। अंदर इनके मन में क्या चल रहा है यह कोई नहीं जान सकता। इस राशि के कुछ जातक ईमानदार, व्यवहारिक, मिलनसार और थोड़े से नाजुक मिजाज के होते हैं। कभी-कभी अपने आसपास ऐसी दीवार बना लेते हैं जिसके अंदर ये लोगों से छुपना चाहते हैं, लेकिन इनकी आदतें लोगों के बीच इनको प्रसिद्ध बना देती हैं और लोग इनके बारे में बात करने लगते हैं। इनको स्वच्छता काफ़ी पसंद है, रीतियों को काफ़ी मानते हैं, इनके नियमों का पालन करना और सौदेबाजी करना बहुत पसंद है। इस राशि में जन्मे लोग अपने मित्रों और परिजनों का हमेशा साथ देते हैं और कभी भी इनको बीच में नहीं छोड़ते। नियमों से चलने के कारण ये काफ़ी अच्छे कर्मचारी साबित होते हैं, भरोसामंद लोग होते हैं। इनको हर कार्य अपनी देख रेख में करना काफ़ी पसंद होता है, इसलिए ये अच्छे लीडर भी होते हैं। अपनी टीम में ये काफ़ी मेहनती होते हैं और अपने लक्ष्य को पाने के लिए कड़ी मेहनत भी करते हैं। कभी-कभी दूसरों की मदद के चक्कर में खुद भी फंस जाते हैं और कई बार गलत लोग इनके सहयोग करने वाले रवैये को भी गलत समझ लेते हैं। यह जल्दी किसी की भावनाओं में बह जाते हैं जो इनको मुसीबत में डाल सकता है। अपने परिवार के बेहद करीब होते हैं, उनकी हर इच्छा को पूरा करने के लिए कार्य भी करते हैं। छोटे बच्चों के साथ इन, रहना इनको काफ़ी अच्छा लगता है। साथ ही अनजान लोगों की मदद करना भी इनकी आदत होती है। ये रिश्ते भी रिश्ते में काफ़ी वफादार होते हैं। जब भी किसी का हाथ थाम लेते हैं तो कभी छोड़ना पसंद नहीं करते। दोस्तों, अब आइए जान लेते हैं आपके लिए भाग्यशाली अंक कौन सा साबित होता है। ज्योतिष के मुताबिक कन्या राशि के लोगों के लिए पाँच का अंक बहुत ही शुभ माना जाता है। इसके अलावा एक, चार, छः, सात अंक भी शुभ माना जाता है। वहीं तीन, आठ, नौ अंक सम रहता है तो दो का अंक आपके लिए काफ़ी अशुभ भी माना जाता है। आप कोई भी ऐसा कार्य ना करें, महत्वपूर्ण कार्य ना करें जो दो तारीख से शुरू होता हो या दो का अंक उसमें ज़्यादा प्रभावशाली हो। आपके लिए सबसे अच्छा अंक पाँच का अंक रहेगा। अगर आपके दिन की बात करें कि आपके लिए कौन सा दिन सबसे शुभ रहेगा तो कन्या राशि के लोगों के लिए बुधवार का दिन सबसे शुभ माना जाता है। आप कोई भी नया काम या महत्वपूर्ण कार्य अगर करना चाहते हैं तो बुधवार का चयन करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। दूसरी तरह आपके लिए शुक्रवार और साथ में शनिवार का दिन भी भाग्यशाली साबित होगा। इन तीन दिनों का चयन आप अपने महत्वपूर्ण कार्यों के लिए कर सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करें आपके इष्ट देव कौन है, तो कन्या राशि के लोगों के लिए राशि स्वामी बुध ग्रह माने जाते हैं। बुध ग्रह के स्वामी भगवान गणेश और विष्णु माने जाते हैं। इसलिए आपकी राशि के लोगों के इष्ट देव भगवान विष्णु और गणेश जी हैं। इनकी पूजा उपासना करने से, इनके मंत्रों का जाप करने से आपको जीवन में हर प्रकार की सफलता और समृद्धि मिलेगी। अब आइए जानते हैं आपके लिए कौन सा रंग सबसे ज्यादा भाग्यशाली साबित होगा। तो कन्या राशि के लोगों के लिए हरा, सफेद, नीला और जामुनी कलर आपके लिए बहुत ही शुभ साबित होगा। कन्या राशि के लोगों के लिए अपने जीवन में यह रंग नया उजाला लेकर आते हैं। हरा रंग उन परिस्थितियों में चुना जा सकता है जब कन्या राशि वाले लोगों को आराम महसूस करना हो। यह तीनों रंग आपके लिए बहुत ही भाग्यशाली साबित होंगे। इन तीनों रंगों का प्रयोग आप ज़्यादा से ज़्यादा करने का प्रयास करें। अब आइए जानते हैं आपके लिए कौन सा रत्न सबसे भाग्यशाली रहेगा। कन्या राशि के लोगों के लिए सबसे अच्छा रत्न पन्ना बनता है। यह आपका जीवनदायी रत्न है। इसे धारण करने से आप जीवन में अच्छी प्रगति करेंगे, जीवन में अच्छी उन्नति करेंगे। यह आपके लिए सुख सौभाग्य को बढ़ाने वाला रत्न साबित होगा। तो आपको पन्ना जरूर धारण करना चाहिए। साथ ही अगर आप चाहते हैं तो आप ओपल और नीलम भी धारण कर सकते हैं। यह तीनों रत्न आपके लिए अत्यंत भाग्यशाली रहेंगे। इन तीनों रत्नों का प्रयोग आप अपनी इच्छानुसार आप अपनी जन्म कुंडली दिखाकर जरूर करें और इन इन तीनों में से जो पन्ना रत्न है वह आपको जरूर धारण करना चाहिए। बाकी रत्न आप अपनी जन्म कुंडली दिखाकर भी धारण कर सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करें कि आपका भाग्योदय किस वर्ष होता है, तो कन्या राशि के जातकों का भाग्योदय अगर 25 वर्ष की आयु में नहीं होता है तो 28 वर्ष, 36 वर्ष, 42 वर्ष भी सौभाग्यशाली साबित होता है। वैसे आपकी राशि के हिसाब से आपका भाग्योदय 22 वर्ष की उम्र में ही हो जाता है। अधिक से अधिक 42 वर्ष की आयु में भाग्योदय हो जाता है। इस बीच से सौभाग्यशाली वर्ष आपके लिए जो से रहेंगे वो 32 वर्ष, 33 वर्ष और 36 वर्ष रहेंगे। इन तीन वर्षों में आपके साथ कोई बहुत ही महत्वपूर्ण घटना घटित होगी जो आपके भाग्य को और भी बेहतर बनाने वाली साबित होगी। दोस्तों, अब आइए जानते हैं आपके लिए कौन सा दिन भाग्यशाली साबित होगा। तो कन्या राशि का बुध ग्रह से निकट का संबंध है, इस कारण इस राशि के जातकों के लिए भाग्यशाली दिन बुधवार होता है। इस दिन ये विशेष प्रसन्न रहते हैं। इनके लिए कभी कभार शनिवार और शुक्रवार भी शुभ होता है, जबकि मंगलवार इनके लिए अशुभ माना जाता है। तो यह तीन दिन आपके लिए विशेष सौभाग्यशाली साबित होंगे, बुधवार, शनिवार और शुक्रवार का दिन। मंगलवार के दिन कोई भी नया और महत्वपूर्ण कार्य प्रारंभ ना करें। तो कन्या राशि के दोस्तों, ये था आपके राशि के अनुसार महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में जानकारी। आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री राम।